Hi friends, welcome to Law Mate. I am Muskan Mandhyan, your legal guide. So guys, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कॉन्सेप्ट ऑफ लॉ की। अगर आपने हमें टेलीग्राम पर नहीं ज्वाइन किया है, law mate your legal guide मेरे Telegram Channel का नाम है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि हर वीडियो के नोट्स मैं वहीं पर आपको अवेलेबल कराती हूँ। आई रिक्वेस्ट यू गाइस कि आप लोग प्लीज मुझे ध्यान से सुनते रहिए एंड लेट्स स्टार्ट। तो स्टेट की जो पॉलिसीज रहती हैं, ठीक है, वो कब एग्जीक्यूट होंगी और कब इम्प्लीमेंट होंगी? वो तभी एग्जीक्यूट हो पाएंगी, तभी इम्प्लीमेंट हो पाएंगी जब सिटीजन्स एक तरीके से डिसिप्लिन में रहेंगे, एक कोड ऑफ कंडक्ट को फॉलो करेंगे, राइट, एक जनरल रूल्स की लिस्ट को जब वो लोग फॉलो करने लगेंगे तभी ये पॉलिसीज इंप्लीमेंट हो पाएंगी रियल लाइफ में, राइट। उनका डिसिप्लिन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और सिटीजन्स को डिसिप्लिन करने के लिए लॉ का काम होता है, राइट। तो जब सिटीजन्स जनरल रूल्स को फॉलो करने लगेंगे तो पॉलिसीज को इम्प्लीमेंट करने में आसानी होगी, और वो सिटीजन्स जो ऐसा नहीं करते हैं उन्हें स्टेट की तरफ से पनिश किया जाता है या पीनलाइज किया जाता है। लॉ एक सिचुएशन का ऐसा फीचर है, एक ऐसा कैरेक्टरिस्टिक है जहां पर किसी ऑब्जेक्ट को या किसी इंडिविजुअल को यूनिफॉर्मली बिहेव करना पड़ता है under specific conditions, indicating regularities of behavior. मतलब लॉ किसी इंडिविजुअल को या किसी ऑब्जेक्ट को स्पेसिफिक कंडीशंस में स्पेसिफिक तरीके से बिहेव करना सिखाता है, राइट, जिसे हम रेगुलरिटीज ऑफ बिहेवियर कहते हैं। रेगुलरिटीज ऑफ बिहेवियर का मतलब ये है कि उस इंडिविजुअल का या उस ऑब्जेक्ट का जो बिहेवियर है उसे रेगुलेट किया जा रहा है, उसे कंट्रोल किया जा रहा है, राइट। यही मतलब होता है लॉ का, किसी ऑब्जेक्ट या किसी इंडिविजुअल को स्पेसिफिक कंडीशंस में यूनिफॉर्मली बिहेव करना सिखाना, एक तरीके से बिहेव करना सिखाना, राइट, अंडर स्पेसिफिक कंडीशंस, ठीक है, जिसे हम कहेंगे regularities of behaviour. Political science के व्यू पॉइंट में लॉ क्या है, ठीक है, लॉ है command issued by the sovereign, right, जो स्टेट कमांड इशू करता है उसे हम लॉ कहते हैं, और इस कमांड के पीछे एक फोर्स रहता है, राइट, मतलब कि अगर आपने इस कमांड को फॉलो नहीं किया तो आपको पनिश किया जाएगा। अब हम सामंड की डेफिनेशन देखेंगे, काफी अच्छी डेफिनेशन है। उन्होंने कहा है law is a collection of rules, ठीक है, लॉ रूल्स का एक कलेक्शन, एक समूह है, विच द स्टेट रिकॉग्नाइजेस, जिनको स्टेट एक्सेप्ट करता है, रिकॉग्नाइज करता है और उन्हें अप्लाई करता है जस्टिस के एडमिनिस्ट्रेशन में। हम यहाँ छोटा सा टॉपिक डिस्कस करेंगे डिस्क्रिप्टिव और साइंटिफिक लॉ का।
डिस्क्रिप्टिव लॉ या साइंटिफिक लॉ यूनिवर्स में ऑपरेट करता है पूरे, right, independently of our will. वो हमारी विल पर डिपेंड नहीं करता है कि इंसान क्या चाहते हैं, राइट, वो बस ऑपरेट करता है, इंडिपेंडेंट है वो, ठीक है, वो यूनिवर्स का लॉ है, राइट, ब्रह्मांड का लॉ है, वो हमारी परमिशन से ऑपरेट नहीं करता। हम उसे डिस्कवर कर सकते हैं, हम समझ सकते हैं हाँ ये यूनिवर्स का लॉ है, इसे हम छू नहीं सकते, इसे हम ऑल्टर नहीं कर सकते, राइट, बट हम इसे चेंज नहीं कर सकते अपने तरीके से। देख सकते हैं, डिस्कवर कर सकते हैं, लेकिन इसे चेंज नहीं कर सकते। इस साइंटिफिक लॉ की नॉलेज को हम ह्यूमन पर्पसेस के लिए यूज कर सकते हैं, ह्यूमंस की लाइफ को बेहतर बनाने के लिए यूज कर सकते हैं। इसका एग्जाम्पल है लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, राइट, ये एक यूनिवर्सल लॉ है, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, है कि नहीं? सो, क्या साइंटिफिक लॉ को एक तरीके से बदला जा सकता है, चैलेंज किया जा सकता है या रीडिफाइन किया जा सकता है? हाँ, किया जा सकता है, लेकिन अगर उसे हमें रीडिफाइन करना है तो हमें एक नई साइंटिफिक डिस्कवरी करनी होगी, राइट, एक नया एक्सपेरिमेंट करना होगा। अगर हमें उसे रीडिफाइन करना है तो एक एक्सपेरिमेंटेशन का प्रूफ लाना होगा, राइट, अगर हम उसे रीडिफाइन करना चाहते हैं तो। एक और छोटा सा टॉपिक प्रिस्क्रिप्टिव या स्टिपुलेटिव लॉ क्या होता है वो भी देख लेते हैं। जैसा कि नाम है प्रिस्क्रिप्टिव, कुछ प्रिस्क्राइब कर रहा है ये हमें, तो ये इंडिविजुअल को बताता है कि उसे क्या करना है और क्या नहीं करना है एक पर्टिकुलर कंडीशन में, ठीक है। कुछ पर्टिकुलर कंडीशंस में इंडिविजुअल को क्या करना है क्या नहीं करना है, प्रिस्क्रिप्टिव लॉ वो उस इंडिविजुअल को बताता है। ऑर्गेनाइजेशंस प्रिस्क्रिप्टिव लॉ बनाती हैं अपने इंडिविजुअल्स के लिए, राइट, जो मेंबर्स वहां पर काम कर रहे हैं उनके लिए प्रिस्क्रिप्टिव लॉ बनाती है ताकि वो डिसिप्लिन रहे और सही से काम कर सके, राइट। अगर इंडिविजुअल, अगर इंडिविजुअल इन लॉज को फॉलो नहीं करता है तो उसे पनिशमेंट मिलती है, राइट, बिकॉज इन लॉज के पीछे सैंक्शंस रहते हैं। जो ऑर्गेनाइजेशन है उसकी एग्जिस्टेंस ही इन लॉज पर, इन रूल्स पर डिपेंड करती है भाई, बिकॉज अगर ये रूल्स नहीं रहेंगे तो ऑर्गेनाइजेशन के जो मेंबर्स हैं वो अनडिसिप्लिन, इनडिसिप्लिन्ड हो जाएंगे, राइट, अपने हिसाब से काम करने लगेंगे। इसीलिए एक ऑर्गेनाइजेशन की एग्जिस्टेंस इन रूल्स पर डिपेंड करती है। ये एक मैन मेड लॉ है, राइट, जिसे सोसाइटी ने अडॉप्ट किया है ताकि वो ह्यूमंस का बिहेवियर रेगुलेट कर सके। इसे हम अपनी नीड्स और थिंकिंग के हिसाब से, बदलते वक्त के हिसाब से चेंज कर सकते हैं। एग्जाम्पल होगा एक पीनल कोड, राइट, जिसमें सब ऑफेंसेस के लिए सारी पनिशमेंट्स लिखी हैं, तो एक पीनल कोड प्रिस्क्रिप्टिव लॉ का एग्जाम्पल है। जब प्रिस्क्रिप्टिव कोड्स को लॉयर्स या लॉ कोर्ट्स एक तरीके से टेस्ट करते हैं तो इसका टेस्ट होता है वैलिड या इनवैलिड, मतलब प्रिस्क्रिप्टिव लॉ वैलिड है या इनवैलिड है, राइट।
इसको इंटरप्रेट करने के लिए doctrine of fairness, doctrine of reasonableness, due process etcetera जैसे डॉक्ट्रिन्स यूज किए जाते हैं। The letter of law may be supplemented by the spirit of law during the course of interpretation and in the process of adjudication. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पता है ये पॉइंट आगे भी आपको काफी ज्यादा काम आने वाला है। Letter of law may be supplemented by the spirit of law. Letter of law का मतलब होता है लिटरल इंटरप्रिटेशन करना what is written. Law कैसे लिखा गया है, ठीक है, क्या लिखा गया है उसको वैसे ही समझना, राइट, जो कुछ भी लिखा है उसको वैसे ही समझना। स्पिरिट of Law का मतलब होता है कि जिसने लॉ लिखा है उसकी सोच को समझना कि उसने क्या सोच के इस लॉ को ऐसे लिखा होगा, ठीक है, यानी जो हमारे लॉ मेकर्स थे, ठीक है, उनकी इंटेंट को समझना, उनकी सोच को समझना, राइट। तो जब हम लॉ को इंटरप्रेट कर रहे हैं, लॉ को एक नया मीनिंग दे रहे हैं, तो हमें लॉ को लेटर ऑफ लॉ के हिसाब से नहीं इंटरप्रेट करना चाहिए, राइट। जो लिखा है उसको वैसे ही नहीं समझ जाना चाहिए, बल्कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम स्पिरिट of Law को समझें, समझ रहे हो, जिसने लॉ लिखा है उसकी सोच को समझे कि उसने क्या सोच के लॉ लिखा है, तब हम लॉ को एक नया मीनिंग दे पाएँगे, समझ रहे हो। यही मतलब है पॉइंट टेन का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आप आगे भी इस चीज को पढ़ोगे। अब हम डिस्कस करेंगे एसेंशियल्स, एसेंशियल्स ऑफ लॉ, लेकिन इससे भी एक एसेंशियल चीज मेरे पास है। प्लीज अगर आप नए हैं चैनल पे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, शेयर करिए ज्यादा से ज्यादा वीडियो को ताकि हम और ज्यादा इंफॉर्मेटिव कंटेंट बना सके। लॉ यूनिफॉर्म है नेचर में, राइट, वो सारे सिटीजन्स पर एक तरीके से अप्लाई होता है, सभी सिटीजन्स के लिए इक्वल रहता है और ये सोसाइटी के इंटरेस्ट में अप्लाई किया जाता है ताकि सोसाइटी का भला हो सके। लॉ को अप्लाई करने के लिए एक सिविल सोसाइटी का एग्जिस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि एक लॉ सिविल सोसाइटी में ही काम करता है। एक सॉवरेन पावर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो लॉ को फॉर्मुलेट करेगा और उसे एग्जीक्यूट करेगा। सो ये जो लॉ बनाने का राइट है ये रहता किसके पास है? जो लोगों के रिप्रेजेंटेटिव्स रहते हैं, जो जिन्हें हम वोट करते हैं, उनके पास ये राइट रहता है टू लेजिस्लेट, है ना, to legislate law on our behalf, हमारे बिहाफ पर, राइट, पब्लिक के बिहाफ पर। स्टेट के पास ताकत रहती है कि उन इंडिविजुअल्स को पनिश किया जाए जो लॉ को फॉलो नहीं करते हैं, उसे ओबे नहीं करते हैं, ठीक है, because लॉ के पास बैकिंग रहती है, एक तरीके से सपोर्ट रहता है कोअर्सिव अथॉरिटी का स्टेट की, फोर्सफुल अथॉरिटी जो है स्टेट की, उसका सपोर्ट मिला रहता है लॉ को। लॉ का गोल क्या है, क्या अचीव करना चाहता है लॉ? लॉ चाहता है पीस मेंटेन रहे सोसाइटी में, ऑर्डर मेंटेन रहे, सिक्योरिटी मेंटेन रहे लोगों की, राइट, और एक ऑल ओवर पब्लिक वेलफेयर को अचीव करना चाहता है लॉ। सिक्स्थ पॉइंट हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, जो आगे भी आपके काम आने वाला है, वो है ignorance of law is no excuse, ठीक है ना। कहते हैं ना ignorance of fact can be permitted. अगर आपसे किसी फैक्ट को समझने में गलती हो गई तो उसे परमिट किया जा सकता है। Ignorance of law is no excuse. तो इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं।
आप अंधेरे में चल रहे थे, ठीक है, आपको सामने से दिखाई दिया कि शेर है, ठीक है, आपने उस पर गोली चलाई, जब आप पास में गए तो आपको पता चला वो शेर नहीं था, एक मिट्टी का ढेला पड़ा हुआ था, राइट, शेर नहीं था वो, एक मिट्टी का ढेला पड़ा हुआ था। तो ये है मिस्टेक ऑफ फैक्ट। तो लॉ में मिस्टेक ऑफ फैक्ट परमिटेड है, ठीक है, मिस्टेक ऑफ फैक्ट हो सकता है। Mistake of law is no excuse, ignorance of law is no excuse. मतलब अगर आपने किसी लॉ को इग्नोर कर दिया, आपने किसी लॉ को समझने में गलती कर दी है, तो आपको माफी नहीं मिलेगी, आपको सजा मिलेगी उस चीज की। इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं। आपने कहीं किसी कंट्री में कोई क्राइम कर दिया, आपको लगा, आपको ये समझ में आया कि अरे मुझे नहीं पता था ये चीज़ को क्राइम कहते हैं यहाँ पे, राइट। हर कंट्री का लॉ अलग अलग है, क्या पता जो इंडिया में क्राइम ना हो वो किसी और कंट्री में क्राइम हो, आपको पता नहीं था कि ये चीज़ उस कंट्री में क्राइम मानी जाती है। दस तो आपने कहा कि मुझे नहीं पता था ये लॉ है, तो ignorance of law is no excuse और आपको पनिश किया जाएगा, right. Mistake of law, mistake of fact can be permitted, ignorance of law is no excuse, right. ये चीज मैंने एग्जाम्पल दिया है आपको समझाने के लिए कि क्या है ये दोनों चीजें। जुडिशरी का एग्जिस्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है अगर हमें लॉ को बचाना है तो, ठीक है। ये लॉ को इंटरप्रेट करने का काम करती है, ऑफेंडर्स को पनिश करने का काम करती है। ये हमें ये भी बताती है कि जो लेजिस्लेचर ने हमें लॉ दिया है वो वैलिड है या नहीं है, ठीक है। एक लॉ की वैलिडिटी को भी ये हमें जज करती है। लॉ को सिर्फ इसलिए ओबे नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि अगर नहीं ओबे करेंगे तो पनिशमेंट मिलेगी, उसे इसलिए भी ओबे करना चाहिए ताकि उससे हमारा वेलफेयर हो रहा है, राइट। तो ये इंडिविजुअल्स को अच्छे से कम्युनिकेट किया जाना चाहिए कि अगर आप लॉ को ओबे करोगे तो आपका ही भला है, राइट, तब वो उसे अच्छे से ओबे कर पाएंगे क्योंकि उन्हें पता रहेगा इसमें उन्हीं का डेवलपमेंट छुपा है। अब हम डिस्कस करेंगे काइंड्स या टाइप्स ऑफ लॉज, लेकिन उसके पहले अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी problem, law peeps is my Insta ID जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां आकर आप मुझसे पूछ सकते हैं, वहां भी मैं काफी इंफॉर्मेटिव कंटेंट अपलोड करती हूँ। पहला है नेशनल लॉ, ठीक है। नेशनल लॉ अप्लाई होता है किसी पर्टिकुलर टेरिटरी पर, किसी पर्टिकुलर स्टेट पर, राइट, किसी पर्टिकुलर स्टेट पर ये अप्लाई होता है। ये लोगों की नेशनल लाइफ को, उस स्टेट में जो लोग रह रहे हैं उस स्टेट की नेशनल लाइफ को रेगुलेट करता है या कंट्रोल करता है, ठीक है। इसका वायलेशन, अगर आपने इस लॉ को वायलेट किया तो ये पनिश, पनिशेबल ऑफेंस माना जाएगा। जो लॉ कोर्ट्स हैं, ठीक है, जो कोर्ट्स हैं उस स्टेट में, उस पर्टिकुलर स्टेट में, वो आपको पनिश करेंगे, राइट। इसे लॉ कोर्ट्स ही एनफोर्स करने का काम करते हैं। इंटरनेशनल लॉ एक तरीके से mutual relations, you know, mutual relations of independent nations को रेगुलेट करता है। मतलब कि जो डिफरेंट नेशंस हैं उनका आपस में जो रिलेशनशिप है उसे कंट्रोल करने के लिए, उसे रेगुलेट करने के लिए इंटरनेशनल लॉ सामने आता है, राइट। ये होता है इंटरनेशनल लॉ।
ये हमें कुछ रूल्स देता है जिसके अकॉर्डिंग एक स्टेट को दूसरे स्टेट के साथ कैसे बिहेव करना है ये लिखा होता है, राइट right? किस तरीके से क्या कंडक्ट होना चाहिए एक स्टेट का दूसरे स्टेट के टुवर्ड्स, ये हमें बताता है इंटरनेशनल लॉ। अब इंटरनेशनल लॉ के पास कोई भी सॉवरेन पावर नहीं होती है, राइट? बिकॉज वहां सभी स्टेट सॉवरेन ही है, राइट? सभी इंडिपेंडेंट स्टेट्स है, सभी स्टेट सॉवरेन है, तो वहां कोई भी एक सॉवरेन पावर नहीं होती है जो सारे स्टेट्स को कंट्रोल करे, राइट? ऐसी कोई भी पावर नहीं होती है। जिस स्टेट ने इसे एक्सेप्ट किया है भाई वही फॉलो करेगा, राइट? जिस स्टेट ने वॉलंटरी इस लॉ को एक्सेप्ट किया है वही फॉलो करेगा, वही रिकॉग्नाइज करेगा, जबरदस्ती इसको फॉलो नहीं करवाया जा सकता है, इतना कहना है मेरा। यहां पर मैंने इसका मीनिंग दिया है, it can be explained as an aggregate of rules and regulations, ठीक है। ये एक एग्रीगेट है रूल्स एंड रेगुलेशंस का जिसे सिविलाइज्ड स्टेट्स एक्सेप्ट करते हैं और रिकॉग्नाइज करते हैं, ठीक है, in in their relations with each other. एक दूसरे के साथ जब स्टेट्स इंटरैक्ट करते हैं तो वो इसे रिकॉग्नाइज करते हैं, इसे एक्सेप्ट करते हैं, राइट। म्यूचुअल कोऑपरेशन और फ्रेंडशिप आपस के स्टेट्स में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी इंटरनेशनल लॉ को रिकॉग्नाइज किया जाएगा। अदरवाइज कोई भी स्टेट जब एक दूसरे से इंटरैक्ट ही नहीं करेगा, एक दूसरे से बात ही नहीं करेगा, तो क्या मतलब रह जाएगा इंटरनेशनल लॉ का? बिकॉज इंटरनेशनल लॉ स्टेट्स के बीच के रिलेशंस को रेगुलेट करता है, राइट? इसीलिए उसका होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है म्यूचुअल कोऑपरेशन एंड फ्रेंडशिप का। अब हम एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताने जा रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा उसे। मैंने आपको क्या बताया था कि इंटरनेशनल लेवल पर कोई भी सॉवरेन अथॉरिटी नहीं है जो सारे लॉ सारे स्टेट्स को कंट्रोल कर सके, राइट? बिकॉज सभी स्टेट्स सॉवरेन है और सभी स्टेट्स इंडिपेंडेंट है, उन्हें फॉलो करना होगा लॉ को तो करेंगे, नहीं फॉलो करना होगा तो नहीं करेंगे। लेकिन आप सही से लॉ की डेफिनेशन को याद करिए, लॉ सभी पर बाइंडिंग रहता है और सभी को उसे फॉलो करना रहता है। जो लॉ को फॉलो नहीं करता उसे पनिशमेंट मिलती है। तो इंटरनेशनल लेवल पर तो ऐसा कुछ नहीं है। तो इसीलिए जॉन ऑस्टिन ने कहा है, उन्होंने इंटरनेशनल लॉ को, लॉ के टर्म को हटाया और कहा है कि इसे इंटरनेशनल मोरालिटी कहना चाहिए, राइट? इंटरनेशनल लॉ की जगह हमें इसे इंटरनेशनल मोरालिटी कहना चाहिए, बिकॉज यहाँ पर कोई सॉवरेन अथॉरिटी लॉ को इम्प्लीमेंट करने के लिए प्रेजेंट नहीं है, राइट? कोई लीगल कोर्ट नहीं है जो इंटरनेशनल लॉ को यू नो एक तरीके से इंटरप्रेट कर सके, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है वो बस नाम का ही कोर्ट है, मैं आपको ये भी चीज बता दूं, वो सिर्फ नाम का कोर्ट है, समझ रहे हैं? जब आप एक्चुअल फंक्शनिंग पढ़ेंगे एक कोर्ट की और जब आप इंटरनेशनल कोर्ट को देखोगे तब आप समझोगे।
कोई कोर्ट अब सिर्फ नाम का ही है। तो इसीलिए जॉन ऑस्टिन ने ये टर्म इंटरनेशनल मोरालिटी यूज किया। ये आगे आपको काफी काम आएंगी जो छोटी-छोटी मैं चीजें आपको बता रही हूँ, इसलिए ध्यान से बिल्कुल सुनिए मेरी हर बात को। constitutional law वो लॉ होता है जो किसी स्टेट की गवर्नमेंट को फंक्शन करने में हेल्प करता है। वो डिटरमिन करता है कि उस गवर्नमेंट के जो ऑर्गन्स होंगे उनका क्या फंक्शन होगा, राइट, वो कैसे काम करेंगे, ये सब काम होता है constitutional law का। गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर ये डिफाइन करता है, डिटरमिन करता है और सिटीजन्स को उनकी राइट्स और ड्यूटीज प्रोवाइड करता है। गवर्नमेंट और सिटीजन्स के बीच के रिलेशंस को रेगुलेट करना काम होता है constitutional law का। ये रिटन भी हो सकता है और अनरिटन भी हो सकता है। ऑर्डिनरी, ordinary law, जैसा कि नाम है ऑर्डिनरी, राइट, तो सिटीजन्स का ऑर्डिनरी कंडक्ट डिटरमिन करता है। इसे लेजिस्लेचर बनाती है, लेकिन यूसेजेस, कस्टम्स, ट्रेडिशंस, राइट, ये भी इसका बेसिस होते हैं, राइट, इनको भी इसका बेसिस माना जाता है। पब्लिक लॉ एक तरीके से इंडिविजुअल्स और स्टेट के रिलेशंस को रेगुलेट करता है। पूरी पब्लिक इससे अफेक्ट होती है, राइट, और पब्लिक लॉ में वो क्राइम्स आते हैं जो पब्लिक एट लार्ज को अफेक्ट करते हैं, जैसे कि मर्डर, राइट। मर्डर एक ऐसा क्राइम है जो पूरी सोसाइटी को अफेक्ट करता है। It's a crime against whole society, ठीक है। पब्लिक क्राइम्स जो होते हैं वो क्राइम्स पूरी सोसाइटी के अगेंस्ट माने जाते हैं। आपने मारा एक को ही है, राइट, आपने मारा एक को ही है, लेकिन उसे क्राइम पूरी सोसाइटी के अगेंस्ट माना जाएगा। प्राइवेट लॉ एक तरीके से एक इंडिविजुअल का रिलेशन दूसरे इंडिविजुअल के साथ डिटरमिन करता है। इसमें सिविल लॉज आते हैं, राइट। पब्लिक लॉ में क्रिमिनल लॉज आते हैं, इसमें सिविल लॉज आते हैं, राइट। एक इंडिविजुअल का क्राइम दूसरे इंडिविजुअल को कैसे अफेक्ट कर रहा है, इसमें इस चीज की हम बात करते हैं। It is related with some special institution, किसी स्पेशल इंस्टीट्यूशन से ये लॉज रिलेटेड रहते हैं, किसी पर्टिकुलर क्लास ऑफ सोसाइटी से ये लॉज रिलेटेड रहते हैं। administrative law एक तरीके से गवर्नमेंट एम्प्लॉइज और सिटीजन्स के बीच रिलेशन को गवर्न करता है। गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के बीच क्या रिलेशन, गवर्नमेंट एम्प्लॉइज का सिटीजन्स के साथ क्या रिलेशन होगा, ठीक है, उसे डिटरमिन करता है administrative law. सिटीजन्स को एक तरीके से गवर्नमेंट के आर्बिट्ररी पावर से ये बता, बचाता है, गवर्नमेंट की टायरनी से बचाता है सिटीजन्स को। अगर एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय काम करते वक्त किसी सिटीजन को हार्म कर देता है, अपनी ड्यूटी करते वक्त किसी सिटीजन को, सिटीजन को हार्म कर देता है, तो ऐसे केसेस रेफर किए जाते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स में, राइट। ऐसे केसेस डिसाइड किए जाते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स में। जनरल लॉ बेसिकली हम दो तीन तरह के लॉज यहाँ पे डिस्कस करेंगे, मिसलेनियस कैटेगरी भी आप इसे कह सकते हो। पहली कैटेगरी वही है जो लेजिस्लेचर वो लॉज बनाता है जो डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन को रन करने में काम आते हैं। सेकंड है ऑर्डिनेंस जो प्रेसिडेंट प्रमलगेट करते हैं, राइट, जो प्रेसिडेंट प्रमलगेट करते हैं to meet extraordinary situations when parliament is not in session. जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होता है तो प्रेसिडेंट को अगर ल-, लगता है कि ऐसी सिचुएशन है जो इमीडिएट एक्शन यू नो मांग रही है, उस पर इमीडिएट एक्शन होना चाहिए, तो प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस को प्रमलगेट कर सकते हैं। ये एक परमानेंट लॉ नहीं रहता है, जब वापस से लेजिस्लेचर मिलती है तो इसे परमानेंट लॉ बनाया जा सकता है। जजेस क्या कहते हैं, जब जजमेंट को डिलीवर कर रहे हैं तो वो कुछ प्रेसिडेंट्स दे देते हैं, ठीक है। वो प्रेसिडेंट्स फ्यूचर केसेस में हमारे काम आते हैं जब हम फ्यूचर केसेस डिसाइड कर रहे होते हैं। कस्टम्स और यूसेजेस जो बहुत सदियों से चले आ रहे हैं, कोर्ट्स उनको भी कभी-कभी रिकॉग्नाइज करते हैं। ये थे चार तरह के जनरल लॉ। प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, बहुत ज्यादा काम करना पड़ता है ऐसे वीडियोस लाने के लिए, प्लीज। सो अब है सोर्सेज ऑफ लॉ को हमें डिस्कस करना है। ये सबसे ओल्डेस्ट एक्सप्रेशन है लॉ का, राइट, और सबसे इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन भी है लॉ का। जब स्टेट एक तरीके से ओरिजिनेट नहीं हुआ था, जब स्टेट एग्जिस्टेंस में नहीं आया था, तब इंडिविजुअल्स की लाइफ जो थी वो कस्टम्स द्वारा ही रेगुलेट होती थी, राइट। बहुत समय बाद इसे एक तरीके से you know बहुत समय बाद इसे एक स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ बिहेवियर के रूप में एक्सेप्ट किया गया। जो भी इन्हें वायलेट करता था, जो भी इन्हें तोड़ता था, एक तरीके से उन्हें पनिशमेंट मिलती थी और उनसे उनकी प्रिविलेजेस छीन ली जाती थी। इसी से आप समझ सकते हो कि ये जो पनिशमेंट का कॉन्सेप्ट है ये भी बहुत ज्यादा पुराना है, राइट। तो हर कस्टम को आप लॉ नहीं बना सकते हो, कुछ कस्टम्स को हम लॉ की तरह एक्सेप्ट कर सकते हैं। क्या क्वालिटीज हैं जिनकी वजह से हम किसी कस्टम को लॉ की तरह एक्सेप्ट कर सकते हैं? देखो, it must be followed from time immemorial, मतलब ये इतने पुराने समय से फॉलो किया जाना चाहिए कि मतलब, अ, उसका ना कोई टाइम पीरियड ना हो कि इस टाइम से इसे हम फॉलो कर रहे हैं, नहीं, वो बहुत पुराने समय से फॉलो किया जाना चाहिए कि हमें याद ना हो कि किस टाइम पीरियड से हम इसे फॉलो कर रहे हैं, काफी पुराना होना चाहिए। पूरी सोसाइटी इसको रिकॉग्नाइज करे और इसको एक्सेप्ट करे, राइट। और ये कस्टम मोरालिटी और रिटन लॉस के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए, उनके कॉन्ट्रडिक्टरी में नहीं आना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, जो फैमिली है और जो मैरिज है, ये दोनों जो इंस्टीट्यूशंस है ये कस्टम्स पर ही बेस्ड है, राइट। और ये स्टेट के पहले ही एग्जिस्ट करते थे, राइट, स्टेट के पहले से ही ये चीजें एग्जिस्ट करती थी। तो आप सब समझ सकते हो कितनी पुरानी चीज होती है कस्टम। अब जो स्टेट है वो फैमिली या लॉ को you know regulate करने के लिए टाइम टू टाइम लॉज बना सकता है according to changing needs. Common law है इंग्लैंड का, वो एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कस्टम का, जिसे इंग्लैंड के लॉ कोर्ट्स रिकॉग्नाइज करते हैं। नेक्स्ट सोर्स है लॉ का रिलीजन। तो कस्टम और रिलीजन काफी ज्यादा जुड़े हुए हैं, काफी ज्यादा इंटरवाइंड है, इंटरकनेक्टेड है। रिलीजन सिर्फ ये नहीं बताता था कि वर्शिप कैसे करनी है, वर्शिप करने की क्या मोड्स है, बल्कि बहुत सारे कस्टम्स भी हमें देता था जिससे हमारी सोशल लाइफ रेगुलेट होती थी। जो पॉलिटिक्स और रिलीजन थे वो क्लोजली लिंक्ड थे, राइट। स्टेट भी यूटिलाइज करता था रिलीजियस लॉज को, ठीक है, ताकि वो सोशल लॉज बना सके, राइट। डिफरेंट रिलीजन्स के अपने अपने पर्सनल लॉज होते हैं जो कि उस रिलीजन की प्रैक्टिस को, बिलीफ्स को, राइट, वो रेगुलेट करते हैं, राइट। जैसे कि हिंदू मैरिज एक्ट, ये एक पर्सनल लॉ है, है कि नहीं? ऐसे मुस्लिम्स के भी लॉज हैं। इस तरीके से ही पर्सनल लॉज उस कैटेगरी के लोगों की, उस पर्टिकुलर रिलीजन के लोगों की लाइफ को रेगुलेट करते हैं। सो, जो जुडिशियल डिसीजंस रहते हैं या वर्डिक्ट्स रहते हैं वो हम काफ़ी बार प्रेसिडेंट्स का काम करते हैं फ्यूचर डिसीजंस में। प्रेसिडेंट बेसिकली यही होता है कि जो प्रीवियस केस में कहा गया था, अगर वैसी ही सिचुएशन उठ रही है इस केस में तो हम उस केस को अप्लाई कर सकते हैं, उस केस की रीजनिंग को अप्लाई कर सकते हैं इस केस में। सिंपल मीनिंग यही होता है प्रेसिडेंट का, राइट। टाइम जैसे जैसे बदलता है उस हिसाब से जजेस भी लॉ का स्कोप एक्सपैंड करते जाते हैं, राइट, ताकि वो एग्जिस्टिंग टाइम की जो नीड्स है उसे मीट कर सके। तो एक तरीके से वो कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं एग्जिस्टिंग बॉडी में लॉ की, राइट, उसे टाइम टू टाइम एक्सपैंड करते हैं अपने जजमेंट्स के थ्रू, जिसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है आर्टिकल 21 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। आप जब आर्टिकल 21 पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि कितना ज्यादा उसे टाइम टू टाइम एक्सपैंड किया गया है, उसका स्कोप कितना ज्यादा बढ़ गया है। लगभग हर चीज आर्टिकल 21 में कवर हो जाएगी, आपका हर राइट, राइट। तो इस वजह से ये क्यों हुआ? ये क्योंकि वक्त बदल रहा था, जजेस को लगा कि ऐसा होना चाहिए, है कि नहीं, तभी हम अपने सिटीजन्स को प्रोटेक्ट कर पाएँगे, इसीलिए आर्टिकल 21 का स्कोप जजेस ने इंक्रीज किया है, है कि नहीं, उसे इंटरप्रेट करके। नेक्स्ट सोर्स है लॉ का साइंटिफिक कमेंट्रीज, राइट। तो कुछ अच्छे पब्लिसिस्ट ने, अच्छे ज्यूरिस्ट ने, बड़े-बड़े ज्यूरिस्ट हैं, उन्होंने लॉ को एक तरीके से जो इंटरप्रेट किया है, ठीक है, जो उसे इंटरप्रेट किया है उसे ट्रीटीज के फॉर्म में उन्होंने हमें दिया है, राइट। उन्होंने अपना ओपिनियन एक्सप्रेस किया है जो कि काफी ज्यादा इफेक्टिव है और कन्विंसिंग अथॉरिटी है लॉ के लिए, राइट। इन, इन साइंटिफिक कमेंट्रीज को काफी बार लॉ कोर्ट्स यूज करते हैं डिसीजंस देने में, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट सोर्स होते हैं लॉ का, राइट। जो बड़े-बड़े ज्यूरिस्ट हैं एक तरीके से इंटरप्रेट करते हैं लॉ को और ट्रीटीज के फॉर्म में हमें देते हैं, जो काफी इफेक्टिव साबित होते हैं कुछ डिसीजंस लेने में। नेक्स्ट सोर्स है लॉ का इक्विटी। तो जजेस को जब ऐसा लगता है कि लॉ जो है वो सही से काम नहीं कर रहा है, वो रिलीफ नहीं पहुंचा पा रहा है डिसएडवांटेज्ड पार्टी को, तो जजेस अपना fair sense of justice use करते हैं और उस पार्टी को एक तरीके से रिलीफ प्रोवाइड करते हैं। इक्विटी नेचुरल प्रिंसिपल से डिराइव की जाती है, नेचुरल जस्टिस से इसे डिराइव किया जाता है। इसे लेटर ऑफ लॉ या स्पिरिट ऑफ लॉ से नहीं डिराइव किया जाता, इसे नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल से हम डिराइव करते हैं। इक्विटी को हिंदी में हम समता कहते हैं, राइट, समता। तो गिलक्रिस्ट ने यहाँ पे कहा है equity not only supplements law but also it makes it flexible. मतलब कि इक्विटी लॉ को सपोर्ट करती है, उसे सप्लीमेंट करती है, उसे कंप्लीट करती है, उसके साथ ही साथ लॉ को फ्लेक्सिबल बनाती है, राइट।
लॉ को रिजिड नहीं बनाती, लॉ को फ्लेक्सिबल बनाती है। मतलब जिसको जो मिलना चाहिए इक्विटी वो उसे देती है। वो ये नहीं सोचती कि सब इक्वल है तो सबको उस हिसाब से मिले। लॉ क्या बोलता है? लॉ यही बोलता है, लॉ सबके लिए इक्वल है, सबके लिए बराबर है। अंधा है तो अंधा है, गूंगा है तो गूंगा है, सबके लिए बराबर है। इक्विटी ये बोलती है कि नहीं, अंधे के लिए, अंधे के लिए हम लॉ अलग करेंगे और जो गूंगा है उसके लिए लॉ अलग करेंगे, राइट। ये कहती है इक्विटी, ठीक है। लेजिस्लेशन वैसे तो एक प्रोसेस है लॉ मेकिंग का, बट हम इसे एक लॉ के सोर्स में भी इंक्लूड कर सकते हैं, राइट। जब लेजिस्लेचर लॉज बना रहा होता है तो उसे ये भी ध्यान रखना होता है कि जो बाकी सोर्सेज है लॉ के उनको भी इक्वल इंपॉर्टेंस दी जाए, राइट। जो लॉ की एग्जिस्टिंग बॉडी है उसे सप्लीमेंट करते हैं ये सारे लेजिस्लेशंस। अब हम डिस्कस करेंगे sphere of law, right, area of law. पहला है Law & Morality, ज्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं किया है, अगर डिटेल में जानना है तो वीडियो बना चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके उसे देख सकते हैं। शॉर्ट वीडियो, ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं है वो भी। लॉ को एक तरीके से मोरल प्रिंसिपल्स को फॉलो करना चाहिए, राइट, मोरल प्रिंसिपल्स को रिकॉग्नाइज करना चाहिए लॉ को। लेकिन एक्चुअल प्रैक्टिस में लॉ किसी इंडिविजुअल को मोरल प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट जाने के लिए बोल सकता है, ठीक है, क्योंकि Law & Morality में डिफरेंस है भी और नहीं भी, राइट। ये अब ज्यूरिस्प्रूडेंस में डिटेल में पढ़ोगे जब ज्यूरिस्प्रूडेंस आएगी। सो, जो कुछ भी मोरली रॉन्ग है, ठीक है, कुछ भी मोरली रॉन्ग है, जरूरी नहीं है वो लीगली भी रॉन्ग हो, ठीक है। जो कुछ भी मोरली गलत माना जाता है जरूरी नहीं है वो लीगली भी गलत माना जाता हो, जिसका एग्जाम्पल है एनवी, ठीक है, किसी से जेलस होना, किसी को थैंक यू ना बोलना, इनग्रेटिट्यूड होना, ठीक है, तो ये मोरली तो गलत है, ठीक है, ये मोरली बैड मैनर्स है, लेकिन क्या ये लीगली रॉन्ग है? क्या इसके लिए आपको पनिशमेंट मिल सकती है, फांसी पर चढ़ाया जा सकता है? बिल्कुल नहीं, राइट। लेकिन हम ये नहीं भूल सकते कि जो सिटीजन्स लॉ को फॉलो करते हैं वो मोरालिटी को भी फॉलो करते हैं, वो मोरालिटी की वजह से ही लॉ को फॉलो करते हैं, राइट। मोरालिटी उनकी कॉन्शियंस को जगाती है, उनको कहती कि नहीं हमें लॉ को फॉलो करना जरूरी है, राइट। ये चीज उन्हें बताता कौन है? मोरालिटी, राइट। तो मोरालिटी भी बहुत ज्यादा जरूरी है लॉ के लिए, जितना लॉ जरूरी है मोरालिटी के लिए। मोरल रॉन्ग्स के लिए कोई पनिशमेंट नहीं होती है, राइट। अगर आपने कुछ मोरली गलत किया है उसके लिए कोई भी पनिशमेंट एज सच नहीं होती। जैसे जैसे मोरल कॉन्शियसनेस लोगों की चेंज होती है, ठीक है, जैसे जैसे उनकी एक तरीके से मोरल हैबिट्स बदलती हैं, वैसे ही लॉ भी खुद को बदलता है, राइट। दोनों के बीच सिमिलैरिटी क्या है? दोनों ही सोशल वेलफेयर पर फोकस करते हैं, राइट। लॉ लेकिन एप्लीकेबल होता है एक पर्टिकुलर स्टेट के अंदर, लॉ स्टेट के विद इन ही एप्लीकेबल होता है, लेकिन मोरालिटी यूनिवर्सल रहती है, राइट। मोरालिटी पूरी तरीके से यूनिवर्सली एप्लीकेबल रहती है। अगर आप इंग्लैंड में हो या कहीं भी हो, मोरालिटी आप अपनी नहीं छोड़ोगे, लेकिन आप पर इंडियन लॉ अप्लाई नहीं होगा क्योंकि आप स्टेट से बाहर हो, इस वक्त किसी और स्टेट में हो।
सेकेंड स्फीयर है लॉ का, लॉ एंड लिबर्टी। एक डेमोक्रेटिक स्टेट में लॉ का पर्पस होता है कि वो इंडिविजुअल की लिबर्टी को प्रमोट करे और उसे प्रोटेक्ट भी करे। एक इंडिविजुअल की लिबर्टी दूसरे इंडिविजुअल की लिबर्टी को हार्म ना पहुंचाए, ये देखना भी स्टेट का काम है। इसी वजह से स्टेट इसी वजह से स्टेट दूसरे की लिबर्टी पर कुछ रेस्ट्रिक्शंस भी लगाता है। इंडिविजुअल्स की लिबर्टी पर रेस्ट्रिक्शंस इसीलिए लगाए जाते हैं ताकि उनकी लिबर्टी किसी और की लिबर्टी को हार्म ना पहुंचाए। ऐसे बहुत सारे एरियाज हैं जहाँ पर लॉ को एक तरीके से रेस्ट्रिक्शन लगाना पड़ता है इंडिविजुअल्स पर, राइट। जैसे कि क्राइम के स्फीयर में, सिविल डिस्प्यूट के स्फीयर में, इकोनॉमिक स्फीयर में, ठीक है, रेस्ट्रिक्शंस लगाए जाते हैं। इकोनॉमिक स्फीयर में जैसे कि लेबर लॉज होते हैं, है ना, लेबर लॉज के फॉर्म में रेस्ट्रिक्शंस लगाने पड़ते हैं। सोशल वेलफेयर के स्फीयर में टैक्सेशन के थ्रू एक तरीके से रेस्ट्रिक्शन लगाया जाता है इंडिविजुअल्स पर। तो अलग-अलग स्फीयर में लॉ इंडिविजुअल्स पर रेस्ट्रिक्शंस लगाता है। So guys, let's conclude this topic, rule of law. Rule of law पे एक बहुत अच्छा वीडियो मैंने बनाया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको जरूर देखना चाहिए because ये बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्ट्रीन है। Rule of Law का मतलब होता है everyone is equal before law. Law के सामने हर कोई इक्वल है, लॉ की आईज में हर कोई इक्वल है, कोई भी लॉ के ऊपर नहीं है, राइट। तो एक तरीके से लॉ की सुप्रीमेसी के बारे में हमें बता रहा है कि लॉ is supreme, law के ऊपर कोई भी नहीं है। गवर्नमेंट को अपनी अथॉरिटी लॉ में रहकर ही एक्सरसाइज करनी चाहिए, लॉ की बाउंड्रीज के अंदर रहकर ही एक्सरसाइज करनी चाहिए, राइट। और जो लोग लॉ को फॉलो नहीं करते उन्हें सिंपली पनिश करना चाहिए। जो डिफरेंट स्कूल्स है ज्यूरिस्प्रूडेंस के, जैसे कि एनालिटिकल स्कूल हो गया, सोशियोलॉजिकल स्कूल हो गया, हिस्टोरिकल स्कूल हो गया, फिलोसॉफिकल स्कूल हो गया, इन सारे स्कूल्स के अपने अपने ड्रॉबैक्स हैं, ठीक है, इनके अपने अपनी कमियां हैं, इनके अपनी अपनी लिमिटेशंस हैं, लेकिन इन स्कूल्स ने बहुत ज़्यादा हेल्प की है लेजिस्लेशंस बनाने में, लॉज को बनाने में, ठीक है, जो रियल एंड प्रैक्टिकल है। So thank you so much for watching this video friends, and we'll meet soon in the next video. Good luck.